बड़ी और दुखत खबर आ रही है नैपाल से बुकम के जटकों से तहला नैपाल 128 लोगों की मौत दिलिये एंसियार और पिहार यूपी में भी काफी धढ़ती बीति राद नैपाल में बुकम से कई लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है सुत्रों से मिली जानकारी के अनुसार अब तक करीब 128 लोगों की मौत की सूचना प्राप्त हो रही है घटना रात की है इसलिए धिरे धिरी जानकारी बाहर आ रही है नेपाल के कई इलाकों में रेस्टियो बिहान भी चलाया जा रहा है और हताहतों की जानकारी ली जा रही है नेपाल में करीब 6.4 तीवरिता के साथ 20 भूकम का प्रभाब भारत की कई राज्यों महसूस किया गया दिल्ली एंसी अरसाहित बिहार और यूपी में भी जटके महसूस किये गए एक समाचार एंसी के अनुसार नेपाल में भूकम से रुकुम वेस्ट जिले में अधिक प्रभाव है जहां मृत्कों की संक्या बढ़ सकती है रुकुम वेस्ट जिले के चीफ डिस्रिक्ट ऑफिसर हरी प्रसाथ पंत के अनुसार अभी तक 36 लोग की मौत की पुष्टी हुई है और आगे ये संक्या बढ़ सकती है शुकुम से हुई जानमाल की हानी पर नेपाल की प्रभावी तिलागों की दोरे पर निकल गए है जानकारी के मुताबिक भेरी ऑस्पिटल कोलापुर मेडिकल कॉलेज और नेपाल गंज मिलिटरी हुस्पिटल को इलाज के लिए एक्टिव कर दिया गया है